वार्ड 24 हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी मुख्य मार्ग के किनारे अब भी घरों से निकले सूखे और गीले कचरे को डंप कर जलाया जा रहा है। यहाँ से उठती दुर्गंध से रहवासी परेशान हैं। सड़क किनारे एनजीटी के नियमों का खुला उल्लंघन होते देखा जा सकता है।
घरों से निकले सूखे और गीले कचरे को जलाकर एनजीटी के नियमों का उल्लंघन होते हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी वार्ड 24 में देखा जा सकता है। यहाँ नगर निगम के सफाई कर्मचारियों द्वारा सड़क किनारे कचरे को डंप किया जाता है। वर्षों से ऐसा कार्य किया जा रहा है, लेकिन डंप कचरे को उठाने कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है। कुछ लोगों द्वारा सड़क किनारे डंप कचरे में आग लगाई जाती रही है। इससे एनजीटी के नियमों का खुला उल्लंघन होते देखा जा सकता है। काफी वक्त से ऐसी स्थिति बने होने के बावजूद नगर निगम प्रशासन ने संज्ञान में मामला होने के बावजूद इस ओर कोई कार्रवाई नहीं की। मुख्य मार्ग के किनारे कचरे को जलाए जाने की वजह से यहाँ से उठते धुएँ के कारण सड़क से आवाजाही करते लोगों के साथ आसपास के रहवासी भी परेशान हैं। प्रदूषण के कारण यहाँ बीमारियों के फैलने का अंदेशा बना हुआ है। सड़क किनारे कचरे के रूप में पड़े पॉलीथीन को खाकर दुधारू मवेशी बीमार हो रहे हैं। कचरे को जलाए जाने की घटना को किसके द्वारा अंजाम दिया जाता है, इसका खुलासा भी अब तक नहीं हो सका है। कचरे के रूप में पड़े बड़े कार्टून और झिल्लियों को स्थानीय एक चार पहिया सर्विसिंग सेंटर के कर्मचारियों द्वारा सड़क किनारे फेंका जाता है। नगर निगम जोन दो कार्यालय के स्वास्थ्य प्रभारी को इस पूरे मामले की जानकारी है। बावजूद इसके स्वास्थ्य प्रभारी द्वारा अब तक चार पहिया सर्विसिंग सेंटर के संचालक पर किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं की गई। नगर निगम की सफाई एजेंसी के कर्मचारियों द्वारा किस तरह से अपने कार्यों को अंजाम दिया जाता है, यह नगर निगम के विभिन्न वार्डों में देखा जा सकता है। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।